CBSE Worldz में आपका स्वागत है। तो ये मेरे पास oswaal books की class 8 English question bank है और इस वीडियो में आपको बताऊंगा ये बुक कैसी है, क्या-क्या चीज़ें इसके अंदर है और फिर आप खुद ही डिसाइड कर लेना कि आपको ये लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। अपना भी ओपिनियन मैं दूंगा। तो चलिए इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर देखो आपको ये पूरा कंटेंट मिल जाएगा। सेक्शन ए आपका रीडिंग सेक्शन है, इसके अंदर अनसीन पैसेज आपको दिया हुआ है। फिर section B writing skill and grammar, तो जितने राइटिंग वाली चीजें हैं वो सारी आपको यहाँ मिल जाएंगी, जैसे लेटर, ईमेल, पैराग्राफ्स। और फिर देखो ये ग्रामर वाला सेक्शन आ गया, ग्रामर्स के सारे चैप्टर आपको यहाँ मिल जाएंगे। सेक्शन सी आपका लिटरेचर वाला है, जो आपकी टेक्स्ट बुक है, सप्लीमेंट्री रीडर है, उसके कंटेंट आपको यहाँ मिल जाएंगे, जैसे आपका प्रोस हो गया, पोएट्री हो गया, उसके जो चैप्टर्स हैं, फिर आपकी जो सप्लीमेंट्री रीडर है उसके चैप्टर्स, और फिर लास्ट में आपको दो प्रैक्टिस पेपर्स मिल जाएंगे। तो ये सारी चीजें इसके अंदर आपको मिलेंगी। और आगे ओपन करोगे तो आपको ये चीज दिखेगी, इसके अंदर क्या है। देखो अब नई एजुकेशन पॉलिसी लागू हुई जिसे हम शॉर्ट में एनईपी कहते हैं, उसके अंदर बहुत सारी चीजें चेंज की गई हैं कि अब किस तरह से पढ़ाया जाएगा, किस तरह से एग्जाम लिया जाएगा। तो अब इस बात पे फोकस किया जा रहा है कि अंडरस्टैंडिंग बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाए, यानी सिर्फ ऐसा नहीं कि आपने रट्टा मार लिया और एग्जाम में लिख के अच्छा नंबर ला लिया, आपने चैप्टर्स को कितने अच्छे से समझा है, रियल लाइफ में वो कहाँ अप्लाई होता है, तो रियल लाइफ बेस्ड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो देखो सारी चीजें दी है, जैसे यहाँ पर आपका जो असेसमेंट होगा, यानी जो आपका एग्जाम या टेस्ट होगा वो किस तरह से होगा। देखो यहाँ कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चंस होंगे जो आपके रियल लाइफ सिचुएशन बेस्ड होंगे। फिर जो एनालिसिस हो गया, क्रिटिकल थिंकिंग बेस्ड जो क्वेश्चंस है वो, और 40% जो क्वेश्चन होंगे वो एमसीक्यू, ट्रू फॉल्स इस तरह के फॉर्मेट में होंगे। तो जो नया पैटर्न है उसके अंदर किस तरह से क्वेश्चन आएंगे वो चीज भी इस बुक के अंदर दी है। तो देखो इस तरह से आपका अनसीन पैसेजेस होंगे, कुछ इससे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको स्टार्टिंग मिल जाएंगे, फिर पैसेज पढ़ो, उसके क्वेश्चन, फिर उसके आंसर भी आपको मिलेंगे। फिर सेक्शन बी राइटिंग के अंदर क्या-क्या चीजें हैं उससे रिलेटेड ये पूरा माइंड मैप दिया हुआ है। फिर आप देखो सेक्शन बी जो ग्रामर वाला है, तो पूरी ग्रामर को समराइज करके यहाँ माइंड मैप के फॉर्म में दिया है। अब जो माइंड मैप होते हैं वो चीजों को याद करने में और रिवीजन करने में बहुत ज्यादा हेल्पफुल होते हैं। अब खुद ही देखो पूरी ग्रामर की यहाँ पर एक तरह से समरी दी हुई है, तो एक ही पेज पे आपको सारी चीज मिल जाएगी, आप देख के रिवाइज कर सकते हो। फिर देखो पूरा लेटर वगैरह आपको कैसे लिखना है ये सारा दिया हुआ है। फिर ग्रामर्स में आपको इस तरह से चैप्टर मिल जाएंगे, क्वेश्चन, एग्जाम्पल, कॉन्सेप्ट, सारी चीजें। फिर लिटरेचर वाले सेक्शन में आप आओगे तो प्रोस में आप देखो इस तरह से आपको चैप्टर की पूरी समरी दी होगी, क्यूआर स्कैन करके वीडियोस देख सकते हो, वर्ड मीनिंग्स आपको यहाँ मिल जाएंगी। फिर जो इंटेक्स्ट क्वेश्चंस होते हैं बीच बीच में वो आपको मिल जाएंगे, जो टेक्स्ट बुक के क्वेश्चंस हैं वो आपको मिल जाएंगे। और ये जिसकी मैंने स्टार्टिंग में बात कर रहा था कि नई एजुकेशन पॉलिसी में जो अब कॉम्पिटेंसी या क्रिटिकल थिंकिंग बेस्ड क्वेश्चंस है, जो रियल लाइफ से जोड़ के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो वो आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो उससे आइडिया लग जाए किस तरह से एग्जाम में क्वेश्चन आने वाला है। फिर लास्ट में आपके प्रैक्टिस पेपर्स मिल जाएंगे। तो इसमें बहुत कुछ है और बहुत मोटी बुक भी नहीं है, आप देख सकते हो इसकी थिकनेस कितनी है। तो जो भी चीज़ें इस बुक से रिलेटेड थी वो मैंने आपको बता दिया। अगर आप मुझसे पूछोगे तो मैं कहूँगा ये बुक अच्छी है, आप इसे परचेज कर सकते हो।
अगर आपको इस बुक को परचेज़ करना है तो डिस्क्रिप्शन में आपको मेरे WhatsApp Channel का लिंक मिल जाएगा, उसको क्लिक करके ओपन कर लेना है। टॉप पे चैनल का नाम लिखा है उस पर क्लिक कर लेना है, रीड मोर पे क्लिक करना है तो यहाँ पर आपको अमेजन का लिंक मिल जाएगा। इस लिंक पे क्लिक करके आप यहाँ से परचेज़ कर सकते हो।